हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले IREDA, जिसे Indian Renewable Energy Development Agency Limited के नाम से जाना जाता है। थर्टी सिक्स रुपीज़ के भाव पे यहाँ पर आईपीओ आया था कुछ दिन पहले। अभी हम बात करें एक सौ तेईस रुपये को टच करके आया है। लगभग आप देखोगे तो चार गुना रिटर्न जिन्होंने लिया होगा वहां तक यहाँ पर बनते हुए नजर आए होंगे। और वो भी क्या है, within a few days, month भी नहीं कहूंगा, within a few days if I am not wrong. तो यहाँ पर हाँ ठीक है, एक, एक महीना भी नहीं हुआ और पैसे यहाँ पर चार गुना से ज्यादा होते हुए लगभग नजर आए, ठीक है, चार गुना के आसपास बनते हुए नजर आए। तो आ, क्या अभी लेना चाहिए, क्या बेच देना चाहिए, क्या करना चाहिए एग्जैक्टली, उससे रिलेटेड मैं अपना यहाँ पर व्यू देता हुआ नजर आऊंगा। तो लास्ट तक वीडियो में आ, बने रहिएगा। बट याद रखिएगा, बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन हम देते नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और चीज़ों को सीखना है, ठीक है। तो I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, यहाँ पर वीडियोस देख के सीखिए, एक वीडियो आ रही है उधर से सीखिए, और साथ में अगर और अच्छे से सीखना है, क्यों, क्या, कैसे, किस लिए के जवाब चाहिए, क्यों भागते हैं, किस लिए भागते हैं, कैसे भागते हैं, आ, कौन से शेयर पे ध्यान देना है, कैसे यहाँ पर एनालिसिस करनी है, वो हम यहाँ पर बताते हुए नजर आते हैं। तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस कोर्स है हमारा, ओके, जहाँ पर हम सब कुछ सिखाते हुए नजर आते हैं। बट अठारह हजार रुपये का कोर्स, बीस हजार का कोर्स है, बट दस परसेंट का छूट दे रखी है इकतीस तारीख तक, तो आप अठारह हजार में कोर्स कर सकते हो। और एक तारीख से इसी कोर्स की कीमत पच्चीस हजार रुपये होने वाली है। थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाता है, ठीक है ना। एक बार कोर्स करेंगे, एक साल का एक्सपीरियंस लेंगे जो पढ़ाया होगा उसके हिसाब से, तो आपको किसी से पीछ, आ, पीछे पड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको चीजें खुद ही समझ में आ जाएगी। दूसरी बात हम यहाँ पर देखें तो कैसे हम देखिए, मैंने आपको बताया था कल या परसों में ही मार्केट यहाँ पर क्या है, ऊपर यहाँ पर जाती हुई नजर आएगी, ठीक है। और, और आज के दिन में ही जो क्रैश क्रैश चला रहे थे, ठीक है ना, ऊपर यहाँ पर मार्केट चली गई। तो ऐसी एनालिसिस करने के लिए ये कोर्स ही है जो आपकी हेल्प करेगा। दूसरी बात क्या है, अगर किसी को कोर्स नहीं करना, बस साथ में काम करना है, ऐसी ही एनालिसिस का फायदा उठाना है और अच्छे खासे पैसे कम टाइम में बनाने हैं, जैसे कि हम यहाँ पर देखते हैं, बता, बता चुके हैं। देखिए यहाँ पर आप देखिए चार सौ परसेंट के रिटर्न नौ महीने में, ठीक है। इससे पहले आप देखोगे पाँच महीने में पैसा डबल, पाँच महीने में साढ़े पाँच, डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न, पाँच महीने में सौ परसेंट के रिटर्न, दो महीने में पैसा डबल, ये सब चीज़ें कैसे हो रही है? अगर ये ऐसा ही पैसा बनाना चाहते हो तो आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो, बात कर सकते हैं। अगर आपके हमारे कॉल मैसेज करने का कोई पैसा नहीं है, अच्छे लगे तो हम आगे बढ़ेंगे, अदरवाइज कोई परेशानी नहीं है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं IREDA agency limited से रिलेटेड, ठीक है। जैसे IRFC आया था, ठीक है, जैसे IRCTC आया था, जैसे RVNL आया था, ठीक है, उसी तरीके से ये IREDA share आता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है, और यहाँ पर शेयर को अच्छा खासा पंप करके ऊपर की तरफ टांग दिया है, जैसे हम यहाँ पर बात करते हैं, अच्छा खासा तरीके से भागता हुआ नजर आ चुका है, ठीक है। क्या यहाँ से भी पैसा बन सकता है? डेफिनेटली बन सकता है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए जैसे IRCTC या IRFC है, ठीक है, ये लोन से रिलेटेड है या फिर रेलवे स्टेशन से रिलेटेड है, सेम एज it is ये रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड है। और जब एक पर्टिकुलर नाम जुड़ जाता है और फिर इंडिया का नाम जुड़ जाता है और फिर प्लस में गवर्नमेंट का नाम जुड़ जाता है, तो गवर्नमेंट के स्टॉक आजकल हीटेड ऑलरेडी है, वो आपको दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ देखिए, in March 1987 Indian Renewable Energy Development Agency is a mini Ratna category one government enterprise in the business of promoting, developing and extending financial assistance for a new and renewable energy project and energy efficient and conserve, uh, conservation project. तो हम बात करें जितने भी सोलर से रिलेटेड यहाँ पर है, एनर्जी से रिलेटेड यहाँ पर है, जो बड़ी बड़ी कंपनीज यहाँ पर लोन लेती है, ठीक है, उनकी यहाँ पर फाइनेंशियल मदद करती हुई नजर आती है, एज वेल एज यहाँ पर उनके डेवलपमेंट में एज वेल एज में भी काम करती हुई नजर आती है। और दूसरी बात करें, अब ये क्या है, पब्लिक में नॉर्मल पब्लिक भी अपने घरों पे सोलर लगाए, ठीक है, उसमें भी उसको उनको फाइनेंस करने में भी ये कंपनी वहां पर उतरती हुई सून नजर आती हुई दिखाई दे सकती है। इसलिए ये क्या है, बिजनेस मॉडल काफी बेहतरीन नजर आता है और कहीं ना कहीं सभी का फायदा है, भारत का ही फायदा है और आम लोगों का ही फायदा होता हुआ नजर आ सकता है। Company provides a comprehensive range of financial product and related services from, हम बात कर चुके हैं आरई से रिलेटेड यहाँ पर प्रोजेक्ट, ठीक है। प्रोजेक्ट की बात करें, has financed project across multiple RE sector, जैसे solar power, wind power, hydro power, transmission, तो अलग अलग पावर से रिलेटेड जो प्रोजेक्ट होते हैं उसमें एक कंपनी काफ़ी यहाँ पर मदद कर चुकी है, काफ़ी प्रोजेक्ट में आ, मदद कर चुकी है। लोन बुक की बात करते हैं तो has a diversified loan book of 47,514 crore rupees की सितंबर 2023 में यहाँ पर इनकी लोन बुक थी, ठीक है। जब लोन देंगे तो ऑब्वियस सी बात है इंटरेस्ट आएगा, पैसा बनेगा जैसे बैंक बनाता है। And it has demonstrate strong growth of 30% CAGR between 2021 और 23, 2021 से 23 में 30% की CAGR से पैसा बढ़ा है। और जिस तरीके से सोलर का काम चल रहा है, ठीक है, एनर्जी से रिलेटेड काम चल रहा है, मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में इसी तरीके का CAGR दोबारा आ भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं होगी। लोन की बात करें, हैज इंक्रीज, जो इनका लोन है, ठीक है ना, 2021 में 11,000 करोड़ था, अभी अभी बात करें 2023 में तो 32,000, तो उसमें भी यहाँ पर जंप आई है। अच्छा खासा काम है, आप जाके एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करें तो आपको यहाँ पर पूरा का पूरा एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा कि कंपनी किस तरीके से काम करती हुई नजर आ रही है, क्या बिजनेस मॉडल है, पूरा ए टू जी यहाँ पर काम कर, यहाँ पर एक आइडिया लग जाएगा।
ठीक है, इनके फाइनेंशियल से रिलेटेड बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मार्केट कैप की बात करें तो मिड कैप नजर आती है, उनतीस हजार चार सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का क्या है इस कंपनी का यहाँ पर मार्केट कैप है। पी की बात करें 34 का यहाँ पर पी है, इंडस्ट्री का पी 14 का है, तो महँगा नजर आएगा। ठीक है, और as well as R O C R O E की बात करें तो कुछ खास यहाँ पर है नहीं, बट आर ओ ई ठीक ठाक दिखाई देती है। डेट कंपनी का 6.77% है, जैसे कि मैं बात कर चुका हूँ, डेट को इग्नोर करना है क्योंकि ये शेयर किससे रिलेटेड है, फाइनेंस से रिलेटेड है, तो यहाँ पर हमें इसे देखना नहीं है। ठीक है, प्लेजिंग यहाँ पर है नहीं, 123 का हाई लगा है, 110 पे शेयर चल रहा है, 10 की फेस वैल्यू है, आगे चल के स्प्लिट भी मिलता हुआ यहाँ पर नजर आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो यहाँ पर आप जा सकते हैं, इनकी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ पर देखिए कंपनी किस तरीके से यहाँ पर अलग अलग लोगों की हेल्प कर रही है। ठीक है, यहाँ पर आपको पता चलेगा कौन के क्लाइंट है, कहाँ कहाँ पर इन्होंने लोन दिए, सब चीज से रिलेटेड यहाँ पर एक आपको आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अभी शेयर आया है, शेयर आने के बाद ऑलरेडी अच्छा खासा जंप लगा चुका है। पहले एंट्री के साथ खुलते ही साथ यहाँ पर पैसा बना था, फिर उसके बाद वहाँ से भी डबल होता हुआ नजर आया। क्वार्टरली रिजल्ट, तो यहाँ पर देखिए सितंबर के रिजल्ट यहाँ पर है, जहाँ पर जून 2023 में 1143 करोड़ की सेल्स थी, वहां पर सितंबर 2023 में 1177 करोड़ रुपए की सेल्स है, जंप दिखाई देती है, बट साथ साथ खर्चे भी बढ़ते हुए दिखाई दिए। सॉरी इंटरेस्ट यहाँ पर ये है, और यहाँ पर एक्सपेंसेस की बात करें माइनस में यहाँ पर एक्सपेंसेस है। कंपनी के जो प्रॉफिट की बात करें वो भी यहाँ पर कम होता हुआ नजर आया है, मार्जिन कंपनी के न कम होते हुए नजर आए हैं, और यहाँ पर आप देखोगे ठीक ठाक नजर आता है। एनपीएस की बात करें कंपनी के पास एनपीएस भी है, ठीक है, three point one three percent जो बढ़ते हुए नजर आए हैं। ठीक है, नेट एनपीएस भी बढ़ते हुए नजर आए हैं। और दूसरी बात क्या है, दूसरी बात यह है कि एक दो क्वार्टर के रिजल्ट देख के ना हम जज नहीं कर सकते कि एग्जैक्टली यहाँ पर क्या हुआ है और क्या हो सकता है। तो एक आध क्वार्टर के रिजल्ट या दिसंबर के रिजल्ट यहाँ पर अभी आने वाले हैं, ठीक है, जब आना शुरू हो जाएंगे पता चल जाएगी कि एग्जैक्टली नंबर कहाँ की तरफ जा रहे हैं, तब एक क्लियर आइडिया आएगा कि इस कंपनी में इन्वेस्टेड रहना अच्छी सलाह होगी या नहीं। स्टिल हम चार्ट के बेस पे अलग हम अपनी स्टडी करेंगे, बट अभी हम यहाँ पर इसके हिसाब से बात कर रहे हैं, टेक फंडामेंटल के हिसाब से। फंडामेंटल की बात करें, रेवेन्यू बढ़ते हुए नजर आए हैं, ठीक है, कंपनी का फाइनेंशियल प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आया है, चार गुना दो गुना से ज्यादा होता हुआ नजर आया है, ठीक है, कंपनी के नेट प्रॉफिट बढ़ते हुए नजर आए। ये जो यहाँ पर बैलेंस शीट है, ठीक है, ये यहाँ पर काफी अच्छी नजर आती है। इसके अलावा कंपनी का रिजर्व्स है, बस साथ साथ बोरोइंग भी बढ़ रही है, जो पॉजिटिव बात है। 144 करोड़ रुपीस का यहाँ पर वर्किंग प्रोग्रेस में है, कैश भी है कंपनी का लगभग 1000 करोड़ रुपीस के आसपास। और यहाँ पर देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो प्रमोटर्स मतलब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया मतलब गवर्नमेंट 75% पहले ही लेके आई है, एफ I के पास भी है, डी I के पास भी है, पब्लिक के पास बारह परसेंट की हिस्सेदारी है। और यहाँ पर आप देखोगे तो बल्क डील में यहाँ पर आपको पता चलेगा बाइंग सेलिंग भी यहाँ पर चालू हो गई है, ग्रेविटन जैसे कि यहाँ पर करता ही है वो भी चालू है। अब बात करते हैं यहाँ पर इसके चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहे हैं, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चैनल को सब्सक्राइब करना है और इन नंबरों को नोट करके, ठीक है ना, लाइक कमेंट शेयर भी करना है। हमें क्वेश्चन है, क्वेश्चन कमेंट करने हैं, या कोर्स कर सकते हो और साथ में हमारे साथ काम भी कर सकते हो। चार्ट क्या कह रहा है? चार्ट कह रहा है सिंपली, ठीक है, कि ओवर हीटेड है नो डाउट, बट आप एक कोशिश कर सकते हो इस पर्टिकुलर शेयर में। क्या कोशिश कर सकते हो? अगर यहाँ पर आप लेने के बारे में सोच रहे हो, ठीक है, तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगता है, कितनों रुपए का? सौ रुपए का। मतलब क्या है? मतलब ये है कि आपको लगभग टेन परसेंट की रिस्क लेनी पड़ेगी, ठीक है। नाइन्टी नाइन रुपीज पर एक स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा और जैसे ही ये शेयर एक सौ तेईस रुपए का जो भाव था उसके ऊपर जाता है तो यहाँ पर और तेजी होती हुई दिखाई दे सकती है। तो अगर कोई दस परसेंट का रिस्क ले सकता है तो अपसाइड ऊपर की खुली हुई है, ठीक है। और याद रखिएगा रिजल्ट अगर ठीक नहीं आते अकॉर्डिंगली तो चीजें जिस तरीके से भागी है उसी तरीके से गिर के दोबारा यहाँ पर मिल सकती है, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, बुल मार्केट है, ओके, चीजें नीचे आएगी और नीचे आएगी तो फिर अपॉर्चुनिटी बन सकती है, क्योंकि ऐसी कंपनी बहुत टाइम बाद आती है और जब आती है तो पैसा बना के जाती भी है, इस चीज को याद रखना है। बट कभी-कभी पैसा गवर्नमेंट शेयर है तो काफी सालों के लिए अटक भी जाता है। तो सारे पैरामीटर अपने ध्यान में रख के फिर आपको यहाँ पर क्या है काम करना है। तो दस रुपए का रिस्क है, दस रुपए का रिस्क लेके आप कैरी ऑन कर सकते हो, बट स्टिल सब चीज सोच समझ के, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। ज़्यादा चार्ट है नहीं, ज़्यादा फंडामेंटल क्या है नहीं, ठीक है, कुछ ज़्यादा आइडिया है नहीं, बट स्टिल जब चीज़ें जिस हिसाब से है यहाँ पर दिखाई दे रही है उस हिसाब से यहाँ पर बात कर रहा हूँ कि दस परसेंट का रिस्क लगा के आप यहाँ पर देख सकते हो। ओके, तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा। Thank you so much, God bless.